शहर की ताज़ा खबरें देखने के लिए INBCN News को यूट्यूब पर लाइक करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें।
कोरोना संक्रमण का बढ़ता प्रभाव चिंता का विषय बना हुआ है। कोरोना महामारी से अब तक पूरे देश में हजारों लाखों लोगों की मौतें हो चुकी है। कोरोना का संक्रमण धीरे-धीरे अपने पांव पसार रहा है। जी हां, फिल्म इंडस्ट्री के कलाकार अनुपम खेर, इनके परिजनों को कोरोना का संक्रमण हो गया है, जिनकी जांच चल रही है। देश भर में संक्रमण के बढ़ रहे मामलों के बीच उच्च स्तरीय बैठक को लेकर यह माना जा रहा है कि कोरोना से सर्वाधिक संक्रमित राज्यों में एक बार फिर लंबे लॉकडाउन का दौर शुरू हो सकता है। मुंबई में भी यही हालत है। मुंबई में चाहे अमिताभ बच्चन हो या हो रेखा या अभिषेक बच्चन या फिर हो अनुपम खेर, इनके परिजन, इन सभी को कोरोना पॉजिटिव हुआ है, जिनकी जांच अस्पताल में चल रही है। इस बारे में अनुपम खेर इन्होंने जानकारी दी।
नमस्कार दोस्तों, पिछले कुछ दिनों से मेरी माँ, जिन्हें आप दुलारी के नाम से जानते हैं, उन्हें भूख नहीं लग रही थी, कुछ भी नहीं खा रही थी और सोती रहती थी। तो हमने डॉक्टर की सलाह पर उनका ब्लड टेस्ट करवाया, जिसमें सब कुछ ठीक निकला। फिर डॉक्टर साहब ने कहा कि आप इनको सिटी स्कैन सेंटर ले जाइए और वहाँ पर इनका स्कैन करिए। तो हमने स्कैन करवाया, जिसमें उनका कोविड पॉजिटिव माइल्डली निकला। तो जाहिर सी बात थी कि मैं और मेरा भाई उनके साथ थे, तो फिर मैंने भी अपना और राजू ने भी, मेरे भाई ने भी अपना सिटी स्कैन करवाया, और जिसमें राजू माइल्डली पॉजिटिव निकले और मैं नेगेटिव था। फिर हमने उनकी फैमिली को भी बोला, मेरी भाभी रीमा, मेरी भतीजी वृंदा और मेरा जो भतीजा है प्रणित, उनका भी सिटी स्कैन करवाया, जिसमें मेरी भाभी और मेरी भतीजी पॉजिटिव निकले माइल्डली, और मेरा जो भतीजा है प्रणित वो नेगेटिव निकला। इसके बाद I took my mother to Kokilaben hospital. They were very gracious and helpful enough to admit my mother there, and my brother and his family has quarantined themselves in their home. मैंने बीएमसी को इन्फॉर्म कर दिया है and BMC has been working amazingly efficiently. वो मेरे भाई के घर गए हैं, उनको वो अभी सैनिटाइज करेंगे। और मेरा फ़र्ज़ था कि मैं आप सब लोगों को इन्फॉर्म करूं कि आपके घर में आपके किसी सदस्य को, खासकर आपके माता-पिता को अगर भूख नहीं लग रही है तो एक बार उनका टेस्ट करा लीजिए, बिकॉज हम बहुत देर तक ये सोचते रहे कि भूख क्यों नहीं लग रही है। And doctors are doing amazing work. मेरा कल प्रैक्टिकल uh, रूप से डॉक्टर्स के साथ मेरा इंटरेक्शन हुआ and amazing the medical staff is doing such amazing work. उनका जितना, उनकी जितनी तारीफ़ की जाए उतना कम है। Uh, मैं आप सब लोगों को ये इन्फॉर्म करने के लिए मैंने वीडियो बनाया। आपकी दुआएं, आपका आशीर्वाद जल्द ही मेरे परिवार को ठीक करेगा और मेरी दुआएं और मेरा प्यार सब लोगों के साथ है जो इस बीमारी से ग्रस्त हैं। नमस्कार।
देश में यदि बात किया जाए तो दर्शकों, देश में अब तक के 8 लाख से अधिक मरीज कोरोना पॉजिटिव के हैं, तो वहीं देश भर में बाईस हजार लोगों की मौत हो चुकी है। पंद्रह ऐसे राज्य हैं जहां पर दस हजार से अधिक संक्रमित लोग पाए गए हैं। कोरोना वायरस की रोकथाम एवं जनजागृति सरकार निरंतर कर रही है। नागरिकों ने इस ओर ध्यान देना चाहिए और कोरोना इस महामारी से बचने के लिए जो गाइडलाइन दी गई है उसे अपनाना बेहद जरूरी है। कैमरा पर्सन सुभाष के साथ संजय मीरे, INBCN news, nagpur.